ये तो INDIA के नाम से आए हैं, लेकिन पहले INDIA के नाम के पीछे अपने पाप को छुपाने का प्रयास किया गया है। INDIA नाम तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने में भी था, ईस्ट इंडिया कंपनी में भी INDIA था कि नहीं था? लेकिन INDIA नाम अपनी भारत भक्ति दिखाने के लिए नहीं, बल्कि भारत को लूटने के इरादे से लगाया गया।
आज देश की बागडोर एक ऐसे हाथ हाथ में है जो कहता है कि पीएफआई के नाम में भी INDIA है। मतलब मतलब कुत्ता को भी चार पैर होता है, गधा को भी चार पैर होता है, इसलिए सारे गधे कुत्ते हैं। अगर ये रीजनिंग मैं लगाऊं, जो रीजनिंग इस देश के प्रधानमंत्री ने लगाया है, तो मैं ये कह सकता हूं ना कि प्रधानमंत्री जी को भी दो आंख है और गधा को भी दो आंख होता है।
INDIA गठबंधन की अगली बैठक महाराष्ट्र की राजधानी मुंबई में होने वाली है, जिसमें लोकसभा चुनाव की सीटों के बंटवारे को लेकर चर्चा हो सकती है। वहीं INDIA नाम ने NDA को परेशान कर रखा है, इसीलिए INDIA गठबंधन को लेकर bjp के नेताओं से लेकर प्रधानमंत्री narendra modi तक अजीब-अजीब बातें बोल रहे हैं, जिसके बाद उनका सोशल मीडिया पर मजाक भी बनता है। वहीं अब NDA पर उनके पुरानी साथी uddhav thackeray ने तंज कसते हुए कहा कि NDA में केवल तीन मजबूत पार्टी हैं। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ कामिनी झा और आप देख रहे हैं molitics। maharastra में जब से bjp और शिवसेना अलग हुई है, तब से maharastra के पूर्व सीएम और NDA के पुराने साथी uddhav thackeray कम ही बोलते हैं, लेकिन जब बोलते हैं bjp पर तीखा हमला बोलते हैं। NDA और प्रधानमंत्री मोदी पर निशाना साधते हुए uddhav thackeray ने कहा कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन में केवल तीन मजबूत पार्टियां हैं, वो है cbi, ED और आईटी। सामना को दिए एक इंटरव्यू में uddhav thackeray ने मणिपुर हिंसा को लेकर पीएम narendra modi पर निशाना साधा। उन्होंने कहा, हमारे प्रधानमंत्री को मणिपुर जाने की फुर्सत नहीं है, लेकिन NDA की बैठक करने के लिए पीएम के पास समय था। ठाकरे ने दावा किया कि चुनाव के समय पर हार के डर से NDA की सरकार होती है, लेकिन जैसे ही चुनाव खत्म होती है ये मोदी सरकार बन जाती है। वहीं uddhav thackeray ने कहा कि NDA में कुल अड़तीस राजनीतिक दल हैं, लेकिन मजबूत केवल तीन हैं और वो हैं cbi, ED और आईटी। लेकिन बाकी पार्टियां कहां हैं, ये बड़ा सवाल है। कुछ पार्टियों के पास तो एक भी सांसद नहीं है।
वहीं देश में हो रही गौ हत्या को लेकर भी ठाकरे ने मोदी सरकार को घेरा। उन्होंने कहा कि एनआरसी लागू करने से पहले इन्हें कश्मीर से कन्याकुमारी तक गौ हत्या रोकने के लिए कानून लाना चाहिए। अब इंडिया की अगली बैठक मुंबई में होने वाली है। इससे पहले इंडिया गठबंधन की एक कमेटी मणिपुर दौरे पर गई है, जिसने बीजेपी को परेशान कर रखा है। 2024 लोकसभा चुनाव से पहले जिस तरह NDA और पीएम मोदी विपक्ष के इंडिया नाम से परेशान हैं, ऐसे में देखना होगा कि विपक्ष अपनी अगली बैठक में पीएम मोदी को कितनी घबराहट दे पाती है। इस मुद्दे पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इसी तरह की तमाम खबरों और वीडियो को देखने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल molitics को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।